Hello everyone, I Nikhat Parveen Khan welcome you all to this Polity Weekly Current Affairs session on CompetitionCommunity's YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम 1 से 7 अप्रैल यानी कि ये अप्रैल के फर्स्ट वीक के कुछ इंपॉर्टेंट current affairs को डील करने वाले हैं, स्टैटिक पोर्शन जहां जहां रिक्वायर्ड है उसको साथ लेते हुए। ठीक है, मैं पहले ही बता चुकी हूँ, मैं कोशिश करती हूँ कि मैं उन सभी चीज़ों को कवर करूँ जो as such at first instant भले ही current affairs के लिए उतनी इंपॉर्टेंट ना लगती हो, बट आपके पॉलिटी से अगर वो रिलेटेड कोई छोटी न्यूज़ भी है तो मैं उसको कवर करती हूँ, क्योंकि हो सकता है वहाँ से कोई स्टैटिक का पोर्शन ले ले। उसके अलावा इंटरनेशनल अग्रीमेंट्स, इंटरनेशनल रिलेशंस में भी जो थोड़ी बहुत बातें होती है दुनिया में जो हमारे से कंसर्न है, हम उसको भी इसमें डील करते हैं। ठीक, तो let us have a look at news at a glance की क्या क्या इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स रही इस पर्टिकुलर वीक की पॉलिटी के सेशन में। ठीक, the first news which we will cover is Assam, Nagaland और मणिपुर के हिस्सों में लागू AFSPA आंशिक रूप से वापस लिया गया। तो भाई अभी बहुत सारे संसदीय सत्रों के जरिए बहुत सारे विधेयक पारित हो रहे हैं, उनमें से ये एक ये भी डिसीजन लिया गया है कि कुछ पूर्वोत्तर राज्य जिसमें असम, नागालैंड और मणिपुर, वहां से सशस्त्र बलों से संबंधित एक अधिनियम है AFSPA, उसे आंशिक यानी पार्शियली विड्रॉ किया गया है। देखेंगे हम इसकी न्यूज क्या है। सेकेंड है, पंजाब विधानसभा ने सर्वसम्मति से चंडीगढ़ को राज्य में स्थानांतरित करने की मांग का प्रस्ताव पारित किया। यानी कि पंजाब की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वहां पर एक बिल पास हुआ है, या मैं कहूँ एक मोशन पास हुआ है, जिसमें कहा गया है कि चंडीगढ़ जो है, जो कि उसकी कैपिटल है और एक यूनियन टेरिटरी है और साथ ही साथ हरियाणा का भी कैपिटल है, उसे पंजाब में शामिल किया जाए। तो वहां की जो विधानसभा वो चाह रही है कि इसे शामिल किया जाए। इस न्यूज को भी हम कवर करेंगे। उसके अलावा कुछ नियुक्तियां जैसे हर हफ्ते हम कवर करते हैं उसको देखेंगे, जैसे कि इंडिया में एक नए विदेश सचिव नियुक्त हुए हैं, फॉरेन सेक्रेटरी नियुक्त हुए हैं, जिनका नाम है विनय मोहन क्वात्रा। ठीक, और साथ ही साथ हंगरी को मिले हैं उनके नए प्रधानमंत्री जिनका नाम है विक्टर ऑर्बन। कुछ दिन पहले मैंने आपको हंगरी की एक और न्यूज़ बताई थी जहाँ पे उसके उनके राष्ट्रपति की नियुक्ति हुई थी, तो इसमें आप कंफ्यूज ना हो। हंगरी में दो नई नियुक्तियां हुई हैं राष्ट्र प्रमुखों की। ठीक, लास्ट टू लास्ट वीक आपने जो कवर किया था वो प्रेसिडेंट थे और अभी वहां पे मिले हैं नए प्राइम मिनिस्टर। उसके अलावा कुछ बायलेटरल रिलेशंस के ऊपर एक दो न्यूज़ हमारी बनती है इंडिया और दूसरे कंट्रीज के बायलेटरल रिलेशंस, यानी द्विपक्षीय जो भी हमारे संबंध है उससे संबंधित। तो भाई भारत तुर्कमेनिस्तान द्विपक्षीय बैठक हुई, मतलब बायलेटरल एक समिट हुई इंडिया और तुर्कमेनिस्तान के बीच में, उसकी क्या क्या मुख्य बिंदु हैं वो हम कवर करने वाले हैं। और भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता इंडो ऑस्ट्रेलियन एक्टा भी अभी अस्तित्व में आया या वो भी अभी संपन्न हुआ, इस पर भी हम नजर डालेंगे। उसके अलावा the last news which will cover In today's video is Nepal के प्रधानमंत्री ने भारत का दौरा किया। तो हाल ही में नेपाल के जो पीएम हैं उन्होंने इंडिया विजिट किया और यहाँ की उनकी क्या क्या मुख्य बातें थी उनकी विजिट की, उसको हम कवर करने वाले हैं। कहीं पर अगर कोई चीज़ें स्टैटिक से रिलेटेड होती हैं तो वो भी मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो चलिए let us start with the first news. Assam, Nagaland, Manipur के हिस्सों में लागू AFSPA का आंशिक रूप से को आंशिक रूप से वापस लिया गया। ठीक, देखिए पहले एक बार हम स्लाइड को पढ़ लेते फिर मैं चीजों को आपको समझाती हूँ। तो भाई न्यूज ये है कि एक अधिनियम है जिसका नाम है सशस्त्र बल विशेष शक्ति अधिनियम, जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं armed forces special power act. Armed forces special power act, ठीक है, इस बारे में बात हो रही है। बताया जा रहा है कि उत्तर पश्चिमी कुछ क्षेत्रों में ये A F S, A F S P A लगा हुआ था, जिसको थोड़ा सीमित किया जा रहा है, वहां से कुछ क्षेत्रों से हटाया जा रहा है, ठीक है, इसमें कुछ पाबंदियां लगाई जा रही हैं, ठीक। और आगे की चीजें हम पहले पढ़ते फिर इसको डील करेंगे। AFSPA इन तीन राज्यों के साथ साथ अरुणाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में भी लागू है। AFSPA सशस्त्र बलों को निरंकुश शक्तियां प्रदान करता है। इसकी धारा तीन के तहत अशांत क्षेत्र घोषित किए जाने के बाद इसे केंद्र या किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा राज्य या उसके कुछ हिस्सों पर लगाया जा सकता है। पूर्वोत्तर राज्य में करीब 60 वर्षों से AFSPA अनवरत रूप से लागू है, जिससे पूर्वोत्तर भारत के वासियों के बीच देश के शेष हिस्सों से अलगाव की भावना पैदा हुई। Actually arm forces special protection act जो है वो नॉर्थ ईस्ट में पिछले 60 साल से इसलिए लगा हुआ है क्योंकि वहाँ पे उग्रवाद या माओइज्म का काफ़ी ज़्यादा रोल है, काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंस है। तो ये जो AFSPA है ये आर्मी को कुछ स्पेशल पावर्स देता है, जैसे कि आप arm forces special powers act के नाम से ही समझ पा रहे होंगे कि कुछ तरह के स्पेशल पावर्स वहाँ की सेना को मिले हुए हैं जहाँ जहाँ ये अधिनियम लागू है। तो पहले तो आप देखिए कि ये तीन राज्यों के अलावा अरुणाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में भी अधिनियम लागू है। और अगर मान लीजिए कोई भी क्षेत्र को अशांत क्षेत्र, मतलब जहाँ पे शांति भंग हुई है किसी वजह से, ये घोषित किया जाता है, ये घोषित केंद्र भी कर सकता है और उस राज्य का राज्यपाल भी कर सकता है। तो किसी भी अगर क्षेत्र को अशांत घो-, क्षेत्र घोषित किया जाता है तो वहाँ पे ये वाला जो कानून है AFSPA लगाया जा सकता है, जो फिलहाल ये दोनों और ये तीन राज्यों में लगा हुआ है। आप इस मैप के जरिए भी देख सकते हैं, ठीक है, नागालैंड, मणिपुर और असम ये वाले एरिया में लगा हुआ है, उसके साथ साथ अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, साथ ही साथ सेंटर या कोई स्टेट का राज्यपाल इसे कुछ और एरियाज में भी लगा सकता है जहां पे उसे अशांत क्षेत्र घोषित किया जा सकती।
तो इस तरह से उग्रवाद पर लगाम कसने के लिए पिछले 60 वर्षों से नॉर्थ ईस्ट के इन स्टेट्स में AFSPA लगा हुआ है। इसमें मैंने आपको कहा कि आर्म फोर्सेस के कुछ स्पेशल पावर्स दिए जाते हैं। यहाँ पे जो मैं बता रही हूँ निरंकुश शक्तियाँ दी जाती है, वो क्या है? जैसे आप जानते हैं आर्टिकल 22 जो है फंडामेंटल राइट हमारा, उसके तहत जब पुलिस किसी को गिरफ्तार करती है तो पुलिस को उसे गिरफ्तारी का वारंट दिखाना ज़रूरी है, गिरफ्तारी का लिखित में कारण बताना ज़रूरी है। We have the fundamental right to know the reason behind our arrest, है ना। उसके अलावा आर्म्ड फोर्सेस को हर जगह पे शूट करना, हर जगह पर सीधा सीधा एनकाउंटर करने का भी आदेश नहीं होता, उसके लिए कुछ स्पेशल परमिशंस चाहिए रहती हैं। तो एक तो आर्टिकल 22 के तहत और सेकेंडली डायरेक्ट शूटिंग से रिलेटेड दो स्पेशल पावर्स हैं। तो अगर कहीं पे AFSPA लगा है तो आर्म फोर्सेस को ये दोनों शक्तियां मिलती है। पहली तो ये कि वो शक के बिना पर, संदेह के बिना पर, इवन क्राइम हो चुका हो चाहे नहीं हुआ हो, वो किसी को भी बिना रीजन दिए गिरफ्तार कर सकती है। समझ पा रहे हैं? तो ये अच्छी भी बात है, बुरी भी बात है, लेकिन जहाँ जहाँ उग्रवाद बहुत ज़्यादा फैला हुआ है उन पर लगाम लगाने के लिए स्पेशल पावर सेना को देना ज़रूरी था कि अगर आपके पास उस, उस वक्त के लिए सबूत नहीं भी हैं तो भी आप किसी को गिरफ्तार कर सकते हैं बिना लिखित कारण दिए। तो कहीं ना कहीं ये स्पेशल पावर आपके आर्टिकल 22 का कुछ हद तक के सीमांकन है, लिमिटेशन है, ठीक है, सीमित करता है आपके इस फंडामेंटल राइट को, आर्टिकल 22 को। और साथ ही साथ सैनिकों को, इन क्षेत्रों में सैनिकों को किसी पर भी गोली चलाने की आदेश हैं, जहां पर भी शक हो, शक की वजह आप बताइए पर अथॉरिटीज़ को, और आप किसी को भी गोली चला सकते हैं, चाहे इसमें उनकी मृत्यु ही क्यों ना हो जाए। ऐसा इन जनरल सैनिकों को एकदम से आदेश नहीं रहता, परमिशन लेनी पड़ती है। पर जिन जिन क्षेत्रों में ये arm forces special protection act लागू है, वहाँ पे इस तरह की कुछ एक्स्ट्रा शक्तियाँ, यानी कि बिना वजह बताए गिरफ्तार करना और सीधा सीधा गोली चलाना, ये स्पेशल शक्तियाँ दी गई हैं आर्म फोर्सेस को। और मैंने बताया इन इन एरियाज में इसलिए क्योंकि उग्रवाद और आतंकवाद, जम्मू कश्मीर में आतंकवाद और नॉर्थ ईस्ट में उग्रवाद से ये क्षेत्र जूझ रहे हैं, जिस वजह से आर्मी को स्पेशल पावर्स देना ज़रूरी था। लेकिन जैसे कि आप लास्ट लाइन में पढ़ सकते हैं, इससे हो ये रहा था कि जम्मू कश्मीर के भी लोग ये कंप्लेन करते हैं, आप जानते होंगे, और नॉर्थ ईस्ट के लोग भी ये कंप्लेन करते हैं कि सेना जो है, सेना के कुछ लोग इसका गलत इस्तेमाल करते हैं और वहाँ के आम नागरिकों को परेशान करते हैं, गिरफ्तार करते हैं, किसी पर भी गोली चला देते हैं। तो इससे उस पूरा एरिया जो है वो पूरी तरह से एक छावनी में बदल जाता है, मिलिट्री ओवर पावरफुल हो जाती है और सिविलियंस इससे काफ़ी ज़्यादा दबाव महसूस करते हैं। नॉर्थ ईस्ट हमेशा से अपने आप को भारत से एक कहीं ना कहीं उसको एलिनेटेड फील होता है, अलगाव महसूस करता है नॉर्थ ईस्ट, और वहाँ पर इस तरह से सेना की अत्यधिक मौजूदगी और उन्हें मिले अत्यधिक शक्तियों की वजह से भी उसे भारत से अलगाव महसूस होता है, ऐसा कहा जाता है। तो अगर हम AFSPA को थोड़ा सीमित करते हैं, वहाँ से कुछ क्षेत्रों से वापस लेते हैं, ठीक, कुछ अंकुश लगाए जाते हैं, तो ऐसे में क्या होगा, वो डिमिलिटराइज हो जाएगा, मतलब वो क्षेत्र जो सैन्य क्षेत्र हो गया था वो असैन्य क्षेत्र में परिवर्तित हो जाएगा, जिससे AFSPA के तहत जो पाबंदियां लोगों पर लगी थी, जो बारीक बारीक चीज़ों पर उनमें गिरफ्तारी और कार्रवाइयाँ होती थी, उन चीज़ों के लिए उनको छूट मिल जाएगी। ठीक है, तो जाहिर सी बात है, अब आप अधिनियम को कंपलसरी तौर पर कहीं पर लागू करोगे तो कुछ ना कुछ तो मौलिक अधिकारों का हनन होगा ही। आपके आर्टिकल 19 में कहीं पर भी आने जाने कुछ भी बोलने पर भी पाबंदी लग जाती है, आर्टिकल 22 पर भी पाबंदी लग जाती है। तो अगर ये इसे कुछ हद तक के हटाया जाएगा तो ऐसे में लोगों के मौलिक अधिकार उन्हें पूरी तरह से मिल पाएंगे, और वो जो अपने आप को एलिनेटेड फील करते हैं ना, भारत के दूसरे हिस्सों से अलगाव महसूस करते हैं, वो नहीं होगा। तो बस यही वजह थी कि काफ़ी समय से ये मांग हो रही थी कि इस एरिया को असैन्य बनाने के लिए, डिमिलिटराइज करने के लिए AFSPA का विस्तार वहाँ पे कम किया जाए, और ऐसा ही किया गया। ठीक है, तो ये समझ लीजिए, इसमें आपके लिए जानने की ज़रूरी बात वो है AFSPA का फुल फॉर्म, कब का ये अधिनियम है, वर्तमान में कौन-कौन से क्षेत्रों में लागू है और ये किस प्रकार की शक्तियां सेना को देता है। और स्टैटिक पोर्शन ये कि आर्टिकल 19 और आर्टिकल 22 के तहत कुछ मौलिक अधिकारों के सीमित करता है, क्योंकि वो मिलिट्री को थोड़ा ज़्यादा पावरफुल बना देता है, इस वजह से कुछ ऐसी शक्तियां दे दी जाती हैं उन्हें जिससे नागरिकों के कुछ मौलिक अधिकारों का हनन होता है। ठीक है, तो फिलहाल ये नॉर्थ ईस्ट एरिया से इसे हटाने की बात हुई है, यहाँ पर नहीं। वजह साफ है, क्योंकि इसे ये लोग इंडिया से स्ट्रेटेजिकली जोड़ना चाहते हैं और उस एरिया को डीमिलिटराइज करना चाहते हैं। ठीक है, I hope आपको समझ में आया। So this was the first news. Move on करते हैं हम सेकेंड न्यूज में। पंजाब विधानसभा ने सर्वसम्मति से चंडीगढ़ का राज्य में स्थानांतरित करने की मांग का प्रस्ताव पारित किया। ठीक, कुछ दिन पहले न्यूज आई थी कि भाई ऐसा प्रस्ताव रखा गया है और अब ये न्यूज आई है कि प्रस्ताव पारित हो गया है। पहले जो चीजें लिखी हुई है उसे पढ़ लेते हैं, फिर समझने की कोशिश करते हैं इसको अलग पहलुओं से। चंडीगढ़ को लेकर पंजाब और हरियाणा के बीच लंबे समय से चल रहा विवाद तब और बढ़ गया जब केंद्र ने केंद्र शासित प्रदेश में कर्मचारियों के लिए पंजाब सर्विस रूल्स की जगह सेंट्रल सर्विस रूल्स अधिसूचित किया। पंजाब का पुनर्गठन पंजाब पुनर्गठन अधिनियम 1966 के माध्यम से किया गया था, जिसमें पंजाब राज्य को हरियाणा तथा केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ और पंजाब के कुछ हिस्सों को तत्कालिक केंद्र शासित प्रदेश हिमाचल प्रदेश में मिला दिया गया था। 1973 में अपनाए गए आनंदपुर साहिब प्रस्ताव में मांग की गई थी कि केंद्र के अधिकार क्षेत्र को केवल रक्षा, विदेशी मामले, संचार और मुद्रा तक ही सीमित रखा जाना चाहिए तथा सभी अवशेष शक्तियां राज्यों में निहित होनी चाहिए। अन्य मांगों के अलावा इसने चंडीगढ़ को पंजाब में हस्तांतरित करने का को भी कहा था। तो भाई ये शुरू से एक थोड़ा सा विवादित क्षेत्र है, क्योंकि आप जानते हैं कि वर्तमान में जो चंडीगढ़ है ये एक यूनियन टेरिटरी भी है, ये पंजाब का भी कैपिटल है और ये हरियाणा का भी कैपिटल है, ठीक है। और यहाँ पर जो न्यूज़ है वो ये है, सबसे पहले जानिए कि पंजाब काफ़ी वक्त से मांग कर रहा था कि चंडीगढ़ को पंजाब में विलय कर लिया जाए और इसी के लिए उन लोगों ने अपने विधानसभा में एक बिल पारित किया कि हम चंडीगढ़ को पंजाब का हिस्सा मनाने मानना चाहते हैं और हम इस चीज़ के लिए सहमत हैं। ये विवाद इसलिए हुआ क्योंकि चंडीगढ़ एक यूनियन टेरिटरी है और हमेशा से हरियाणा और पंजाब में से किसका रूल वहाँ पर चलेगा, किसकी ज़्यादा बातें वहाँ पर चलेगी, इस चीज़ को लेकर के रस्साकशी चलती रही। और हाल ही में वहाँ पे ऐसा हुआ कि ये जो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि वहाँ पे जो प्रदेश के, मतलब चंडीगढ़ के जो कर्मचारी हैं उनके लिए कुछ ऐसे सर्विस के लिए रूल्स थे जो पंजाब के लिए थे, उनको लागू करना था, उसकी जगह यूनियन टेरिटरी मानते हुए वहाँ पे सेंट्रल के सर्विस रूल लागू कर दिए गए। तब से पंजाब के अंदर ये विवाद और बढ़ गया। मतलब चंडीगढ़ में पंजाब के सर्विस रूल लागू होने थे, लेकिन सेंट्रल के रूल लागू कर दिए गए क्योंकि वो यूनियन टेरिटरी। तब से पंजाब में विवाद बढ़ गया कि भाई चंडीगढ़ जो है वहाँ पे पंजाब के रूल्स चलने चाहिए और ये तभी होगा जब पंजाब इसका हिस्सा बनेगा, ठीक है। तो ये एक्चुअली में न्यूज़ है कि वहाँ की विधानसभा ने ऐसा प्रस्ताव पारित किया और इसको सेंटर को भेजा है। अब इसके बारे में कुछ चीज़ें कि भाई पंजाब, चंडीगढ़ और हरियाणा, ये कब चंडीगढ़ पंजाब का हिस्सा बना, हरियाणा पंजाब और चंडीगढ़ का स्टेटस क्या है और ये मांग कब से उठने लगी, इन बारों में इन बारे में बताते हैं हम। उससे पहले ये देखिए, ऐसा हुआ था कि जब ये सारी चीज़ें हो गई थी कि हाँ चंडीगढ़, हरियाणा और पंजाब दोनों का कैपिटल है, तो फिर 1973 में जो आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन था जो सेंटर स्टेट रिलेशन के ऊपर बना है। आप जब केंद्र राज्य संबंध पढ़ते हैं तो बहुत सारे कमीशन के बारे में पढ़ते हैं, उसमें एक आनंदपुर साहिब कमीशन भी था। उनके हिसाब से, मतलब इस आनंदपुर साहिब कमीशन के हिसाब से 1973 में ये प्रस्ताव रखा गया था कि यूनियन टेरिटरी होने के नाते कुछ ही मामले केंद्र को अपने अधीन रखना चाहिए, जैसे कि डिफेंस, जैसे कि फॉरेन अफेयर्स और communication and currency, communication, currency, defence and foreign affairs, सिर्फ इतने ही मामले हैं जिनको केंद्र अपने अधीन रखे।
ठीक, बाकी जो मामले हैं वो राज्यों को दे दें। और इसी आनंद आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन के जरिए पहली बार ये मांग उठी थी कि जो चंडीगढ़ है उसे पंजाब को ट्रांसफर कर देना चाहिए। तो ये मामला एक्चुअली तब से पंजाब में चल रहा है, समय समय पर इसके ऊपर बातें होती रहती है, वहाँ पे चर्चाएं होती रहती है कि चंडीगढ़ को पंजाब को सौंप देना चाहिए। और इस आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन के बाद से ये जो कोशिशें चल रही है उसको विधानसभा में अभी अंजाम मिला और विधानसभा के लोगों ने फिर एक टुक कह दिया, क्या मैं कहूँ दो टुक कह दिया कि पंजाब को ट्रांसफ़र कर दें आप, सॉरी चंडीगढ़ को आप ट्रांसफ़र कर दें पंजाब में। ठीक, so this is the news. अब ये जो सेकंड वाले जो पॉइंट है, अब ये आता है आपका स्टैटिक का पार्ट। अभी आपको मैंने ये बताया कि क्या हुआ, क्यों हुआ, क्या हुआ। तो भाई विधानसभा में ऐसा बिल पारित हुआ, क्यों हुआ? क्योंकि लंबे समय से मांग चल रही थी, वो केंद्र और राज्यों के बीच में, वो केंद्र शासित प्रदेश भी है, पंजाब की राजधानी भी है, तो किसका ज़्यादा अधिकार होगा, किसकी सेवा शर्तें मानी जाएंगी, किसके पावर वहाँ पे चलेगा, इस चीज़ के लिए केंद्र और राज्य के बीच में हमेशा से विवाद रहा। और एक कमेटी ने भी, केंद्र राज्य के मामलों वाली कमेटी ने भी बोला था कि आप चंडीगढ़ को पंजाब को दे दें। तो इस वजह से इस मामले को फिर अभी जो तूल मिला उसकी वजह ये थी कि सेंट्रल के रूल्स हावी होने लगे थे पंजाब के रूल्स की जगह, और फिर ऐसा एक रेजोल्यूशन विधानसभा में पास हो गया। ठीक है, तो कारण ये है, परिणाम ये है। अब इसका स्टैटिक पार्ट देखते हैं। तो भाई ऐसा है कि अगर आप सेंटर स्टेट रिलेशन के हिसाब से देखें तो ये जो आप अधिनियम देख रहे हैं, पंजाब पुनर्गठन अधिनियम 1966, अगर आपने पॉलिटी में प्रीलिम्स में evolution of states in India पढ़ा होगा, जो हमारा पार्ट वन होता है ना, आ, केंद्र एवं उसके क्षेत्र, यूनियन एंड इट्स टेरिटरी, उनके बारे में जब आप पढ़ते हैं तब आप पढ़ते हैं कि किस तरह से भारत में सभी राज्यों का निर्माण हुआ। उसमें पूरी एक लिस्ट दी जाती है कि शुरुआत में जो चार ग्रुप ऑफ स्टेट्स थे उससे अलग होकर जब 1956 में आपका राज्य पुनर्गठन अधिनियम आया, यानी कि स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया, और उसके तहत आंध्र प्रदेश पहला राज्य बना, उसके बाद से लेकर कैसे आज तक नए नए राज्यों का निर्माण हुआ, मतलब वहाँ 1956 के उस अधिनियम से लेकर के अभी लास्ट में जो तेलंगाना बना, इसकी पूरी हिस्ट्री, इसी बीच में पंजाब भी आया, इसी बीच में हिमाचल प्रदेश भी आया, इसी बीच में कई यूनियन टेरिटरीज भी बनी, तो ये पूरी हिस्ट्री हम पढ़ते हैं 1956 के राज्य पुनर्गठन अधिनियम से आज तक, यानी 2014 के तेलंगाना के फॉर्मेशन तक। तो ये यूजुअली पॉलिटी में पढ़ा जाता है। उसी में आप एक पॉइंट पढ़ेंगे 1966 में, वो पूरे जो आप पॉइंट्स पढ़ते हैं कि कौन से राज्य कब अस्तित्व में है, कौन से केंद्र शासित प्रदेश कब अस्तित्व में है, उसी में आप पढ़ते हैं पॉइंट 1966 का पंजाब पुनर्गठन अधिनियम, यानी पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट। इस पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के जरिए ही क्या हुआ था, पंजाब जो एक बड़ा प्रांत था उसके कुछ हिंदी भाषी, थोड़ा सा यहाँ पे लिखने में गड़बड़ी हुई है, कुछ हिंदी भाषी क्षेत्र, इसको गौर से सुनिएगा, 1966 के इस पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के जरिए पंजाब के कुछ हिंदी स्पीकिंग एरियाज को अलग करके हरियाणा कर दिया गया।
पंजाब हरियाणा दो राज्य बना दिए गए, ठीक है। पहले सब एक साथ था, राजधानी चंडीगढ़ थी, तो अब पंजाब को कुछ हिंदी वाले एरियाज को अलग करके हरियाणा बना दिया गया और चंडीगढ़ को दोनों की राजधानी बना दिया गया, और क्योंकि दोनों की राजधानी थी इसलिए इसे यूनियन टेरिटरी का दर्जा दे दिया गया। जैसे आपको याद है जब तेलंगाना अलग हुआ था आंध्र प्रदेश से, तो कुछ दिनों तक के हैदराबाद दोनों की कैपिटल थी, जब तक कि अमरावती उसका कैपिटल नहीं बना आंध्र प्रदेश का, ठीक है। और अगर मान लीजिए ये चीज़ हमेशा व्यवस्था रहती तो ऐसे में फिर हैदराबाद को यूनियन टेरिटरी भी बनाना पड़ता, क्योंकि वो दोनों का ही कैपिटल था, ठीक है। लेकिन वहाँ पे ये मैटर सॉल्व हो गया, अमरावती एक नया कैपिटल बन गया आंध्र प्रदेश का, पर यहाँ पर ऐसा नहीं था। तो दो अलग राज्य थी जिनकी राजधानी सेम थी, इस वजह से उस राजधानी को बनाना पड़ा यूनियन टेरिटरी, क्योंकि फिर अगर आप दोनों राज्यों की राजधानी बनाएंगे तो फिर आपस में उन दोनों राज्यों के बीच में बहुत विवाद होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा, पंजाब से अलग होकर हरियाणा और चंडीगढ़ को यूनियन टेरिटरी बनना, ये दोनों ही 1966 अधिनियम के जरिए, 1966 के अधिनियम के जरिए हुआ था, ठीक है। और तब से ये चीज़ें चल रही है कि कुछ अधिकार हरियाणा का, कुछ पंजाब का है, और कुछ जो मामले हैं उसको केंद्र डील करता है, क्योंकि चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी भी है। लेकिन वही बात है, पंजाब ने यह मांग की है विधानसभा में बिल पारित करके कि अब चंडीगढ़ को पूरी तरह से पंजाब में मर्ज कर दिया जाए, पंजाब का हिस्सा माना जाए, ताकि यूनियन टेरिटरी के जरिए जो भी सेंटर का इंटरफियरेंस है वो उसमें पूरी तरह से समाप्त हो जाए। क्लियर है? एक नज़र हम डाल लेते हैं इसी के जरिए। आपने एक तो देखा कि एवोल्यूशन ऑफ स्टेट में पंजाब कब अस्तित्व में आया और हरियाणा कब अस्तित्व में आया, ठीक है। यहाँ से आपका क्वेश्चन प्रीलिम्स का स्टैटिक का बन सकता है। 1966 में चंडीगढ़ बना, पंजाब बना और हरियाणा बना। उसके अलावा यूनियन टेरिटरी का मामला बार बार आ रहा है हाईलाइट में, तो थोड़ी बहुत बातें यूनियन टेरिटरी के बारे में भी पढ़ लेते हैं कि भाई यूनियन टेरिटरी होती क्या है और संविधान में कहाँ पर इसके प्रावधान मेंशन्ड है। तो भाई यूनियन टेरिटरी जो है एक ऐसा एरिया होता है इंडिया के अंदर जहाँ पे डायरेक्टली सेंटर का रूल चलता है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो पार्ट 8 है, ठीक, उसमें इस यूनियन टेरिटरी के बारे में सारे प्रोविजंस का मेंशन्ड है। अगर आप आर्टिकल वाइज देखेंगे तो 239 से लेकर 242 तक, ठीक, 239 से लेकर 242 तक के आपको सारे प्रोविजंस मिलेंगे जो केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है। ये स्टार्टिंग से ही नहीं थी। जब मैं बता रही हूँ आपको थोड़ी देर पहले कि 1956 में भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन हुआ था, उसके बाद से यूनियन टेरिटरी की अवधारणा जो है वो जोड़ी गई इसमें, ठीक है। तो केंद्र शासित प्रदेशों की अवधारणा संविधान के मूल संस्करण में नहीं थी, बल्कि ये संविधान के सातवें संशोधन 1956 के जरिए जोड़ी गई। तो जो सेवेंथ अमेंडमेंट था उसमें यूनियन टेरिटरी की जो डेफिनेशन है, उसके जो प्रावधान है वो जोड़े गए थे, ठीक। तो पार्ट 8 आर्टिकल 239 से 242, और जैसे कि पहली लाइन बताती है कि ये वो एरियाज होते हैं जहां पे पूरी तरह से केंद्र का शासन होता है।
उसके बाद भारत का जो प्रेसिडेंट होता है, हर एक केंद्र शासित प्रदेश के लिए एक प्रशासक या उपराज्यपाल, ठीक है, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटर या लेफ्टिनेंट गवर्नर। प्रशासक मतलब एडमिनिस्ट्रेटर और उपराज्यपाल मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति करता है। व्यवहार में इसका अर्थ है कि केंद्र शासित प्रदेश केंद्र सरकार की इच्छा का पालन करते हैं। मतलब हम पढ़ते ही हैं राष्ट्रपति की विधायी और कार्यपालिका कार्यकारी शक्तियों में कि प्रेसिडेंट की कार्यकारी शक्ति, एग्जीक्यूटिव पावर ये भी है कि केंद्र शासित प्रदेशों का वो प्रत्यक्ष प्रशासक होता है। He is the direct administrator of union territory. तो भाई अगर किसी एरिया को यूनियन टेरिटरी घोषित कर दिया गया सेंटर द्वारा, तो उसका डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेटर होगा प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट फिर उस एरिया में उसकी हेल्प के लिए कोई पद को नियुक्त करेगा, उसका नाम एडमिनिस्ट्रेटर भी हो सकता है, उसका नाम लेफ्टिनेंट गवर्नर भी हो सकता है। जैसे दिल्ली, पुडुचेरी, आप लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार यूनियन टेरिटरीज देखते होंगे, कहीं पर वहाँ के जो प्रमुख है, राज्य प्रमुख, उनको प्रशासक कहा जाता है, कहीं पर लेफ्टिनेंट गवर्नर कहा जाता है। ये सब लोग एक्चुअली वैसा ही दर्जा हासिल किए हुए हैं जैसे किसी स्टेट का गवर्नर होता है। और ये जो यूनियन टेरिटरी के प्रशासक या उपराज्यपाल होते हैं, ये सीधा जवाबदेह होते हैं सेंटर में प्रेसिडेंट को। सेंटर में जो भी रूल उस यूनियन टेरिटरी के लिए बनते हैं, प्रेसिडेंट इनको कहता है करने के लिए, ये जो उपराज्यपाल वगैरह इनको कहता है, और वो लोग वहां पे एग्जीक्यूट करवाते हैं, ठीक है, क्योंकि वहां पे कोई सरकार नहीं होती। सीधी सी बात ये है कि जो पूरी तरह से प्योरली, जैसे लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार आइलैंड, दमन दीव, दादरा नगर हवेली, इनकी अगर मैं बात कर रही हूँ तो प्योरली वहां पे कोई राज्यों का इंटरफेरेंस नहीं है, वो पूरी तरह से केंद्र शासित प्रदेश है। केंद्र शासित यानी केंद्र द्वारा ही शासन होता है, केंद्र में नियम कायदे कानून बनते हैं, राष्ट्रपति एग्जीक्यूट करवाता है वहां के प्रशासक या उपराज्यपाल के जरिए, ठीक। लेकिन अगर कुछ ऐसे राज्य हैं जैसे दिल्ली, पुडुचेरी, जम्मू कश्मीर, जहाँ पे विधानसभाएं भी हैं, तो उन राज्यों को कहीं ना कहीं अर्धराज्य का दर्जा मिला हुआ है, जहां पे विधानसभाओं के होने की वजह से कुछ मामले राज्य की विधानसभा डील करती है तो कुछ केंद्र डील करती है। जैसे दिल्ली में भी ऐसी ही बातें हैं कि दिल्ली में वहां की एक सरकार भी है और दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश भी है, तो केंद्र शासित प्रदेश होने की वजह से वहां के कुछ मामले सीधा सीधा सेंटर के रेगुलेशन में आते हैं और कुछ मामले जो हैं वो स्टेट के रेगुलेशन में आते हैं, ठीक है। तो अगर वो पूरी तरह से यूनियन टेरिटरी होता तो सारे मामले केंद्र डील करता, पूरी तरह से राज्य होता तो सारे मामले स्टेट डील करता, ठीक है। पर दिल्ली, पुडुचेरी, जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं है। और चौथा राज्य और चौथा जो यूनियन टेरिटरी है वो है चंडीगढ़, क्योंकि चंडीगढ़ में आप देखें तो चंडीगढ़ के यूनियन टेरिटरी में कोई विधानसभा नहीं है, पर चंडीगढ़ एक ऐसा टाउन है जहां पे पंजाब और हरियाणा दोनों की विधानसभा।
है ना। इसका मतलब ये कि ये दोनों का ही कैपिटल है, तो इस वजह से चंडीगढ़ टाउन पर अगर आप देखेंगे तो पंजाब भी शेयर करता है उसको और हरियाणा भी शेयर करता है, तो वहां पर भी कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो जाते हैं। और ऊपर से चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी भी है, तो वहां पे इस वजह से कर्मचारियों पर कौन से सर्विस रूल्स लागू होंगे, सेंटर के होंगे कि पंजाब स्टेट के होंगे, यहाँ पे थोड़ा सा विवाद होने लगता है। तो इसलिए फिर ये सारी बातें हुई कि भैया पंजाब के अंदर ही आप शामिल कर दो ताकि सारी चीजें पंजाब एज अ स्टेट उसको गवर्न कर सके चंडीगढ़ को, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ से केंद्र शासित प्रदेश का मामला थोड़ा सा हाईलाइट होता है स्टैटिक पार्ट में, तो आप देखेंगे कौन से भाग में कौन से अनुच्छेद में केंद्र शासित प्रदेश होता क्या है। 1956 के सेवेंथ अमेंडमेंट के जरिए जोड़ा गया, ठीक है। केंद्र शासित प्रदेशों का शासन अलग-अलग तरीकों से किया जाता है जो इस बात पर निर्भर करता है कि उनके पास विधानसभा है या नहीं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जहां पर विधानसभाएं हैं वहां कुछ मामले विधानसभा डील करती है, वहां बाकी के मामले सेंटर, और जहां नहीं है वहां पूरा शासन केंद्र का, ठीक है। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 3 यानी जो भाग 1 में आर्टिकल 3 है के तहत भारत में नए राज्य और केंद्र शासित प्रदेश को बनाने का संवैधानिक अधिकार पूरी तरह से संसद के पास है। तो भाई कौन सा एरिया यूनियन टेरिटरी रहेगा, कौन सा किसमें मर्ज होगा, कौन सा नया स्टेट बनेगा, उसकी बॉर्डर्स कैसे चेंज होंगे, उसका अरेंजमेंट कैसे होगा, ये सब सिर्फ सेंटर में संसद ही कर सकती है। विधानसभा ने अगर भी बिल पारित भी किया है तो एक्चुअली में अब वो अस्तित्व में तब आएगा जब संसद उसको मंजूरी देगी। मतलब इन लोगों ने एक प्रस्ताव सेंटर भेजा पारित करके, अब संसद ही तय करेगी कि ऐसा करना है कि नहीं। Because India is an indestructible union of destructible state. राज्य अपने से अपने आप को तोड़ने मरोड़ने या बदलने के लिए अधिकृत नहीं है, पर केंद्र के पास अधिकार है कि वो राज्यों को तोड़ मरोड़ सकता है, अलग कर सकता है, यूनाइट कर सकता है, क्रिएट कर सकता है, डिमोलिश कर सकता है। ये आप जानते ही हैं, ठीक है, कि भारत एक ऐसा देश है जहाँ पे केंद्र के पास शक्ति होती है कि वो राज्यों में जो भी बाउंड्री इश्यूज हैं, जो भी बॉर्डर इश्यूज हैं, उनको तोड़ना है, जोड़ना है, ये सारे डिसीजन ले सकते हैं। राज्य स्वयं से ऐसे डिसीजन नहीं ले सकते, वो सिर्फ प्रस्ताव दे सकते हैं केंद्र को, पर अंत में फैसला कि वो कोई एरिया यूनियन टेरिटरी रहेगा कि नहीं, ठीक, वो यूनियन टेरिटरी के तौर पर रहेगा कि किसी राज्य की टाउन के तौर पर रहेगा कि उसे आ, किसी और राज्य में मर्ज करना है कि नहीं, ये सारा फैसला संसद ही करेगी। तो कोई नया राज्य बनाना हो या कोई यूनियन टेरिटरी बनानी या हटानी हो तो सिर्फ संसद ही करेगी आर्टिकल 3 के तहत। तो ये बात भी आप ध्यान में रखेंगे। तो अब संसद के ऊपर है कि ये बिल को वो आगे किस तरह से ले जाती है, आप इस पर नजर बनाए रखें, ठीक है। तो आपकी न्यूज जो थी उसके साथ जो पॉलिटिकल स्टैटिक पोर्शन था उसमें आप यूनियन टेरिटरी को ध्यान में रखेंगे, ठीक है, सेंटर स्टेट रिलेशन को थोड़ा सा आप ध्यान में रखेंगे। तीसरी चीज आर्टिकल 3 को आप याद ध्यान में रखेंगे। चौथी चीज जो 1966 में हरियाणा और चंडीगढ़ का जो दर्जा आया था, हरियाणा को स्टेट बनाया गया, चंडीगढ़ को यूनियन टेरिटरी बनाई गई, ये तीन चार चीजें आप याद रखेंगे। अब इस पर जो अंत में फैसला होगा वो संसद ही करेगी कि ट्रांसफर करना है या नहीं।
ये बिल अभी विधानसभा में पारित हुआ। ठीक है, आई होप आपको इसका डायनेमिक और स्टैटिक दोनों पोर्शन समझ में आया होगा। चलिए मूव ऑन करते हैं अगली न्यूज पर। ठीक, अब ये दो सिंपल सिंपल अपॉइंटमेंट की न्यूज है, इसमें ज्यादा कोई स्टैटिक पोर्शन नहीं है। ठीक, पर ये पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स हैं, एक इंडिया की एक बाहर की, इसलिए आप इसको सिर्फ डायनेमिक के रूप में ध्यान में रखिए, यानी current affairs के रूप में ध्यान रखिए। तो भाई इंडिया में एक नए फॉरेन सेक्रेटरी यानी कि विदेश सचिव नियुक्त हुए हैं, जिनका नाम है विनय मोहन क्वात्रा। ये सिर्फ आपके डायनेमिक यानी current affairs के लिए न्यूज है। आप जानते ही हैं कि ये जितने सचिव वगैरह नियुक्त होते हैं ये सीनियर आईएएस ऑफिसर्स होते हैं, इन्हीं को प्रमोट करके नियुक्त किया जाता है। ये कोई संवैधानिक पद नहीं है जिनका अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट करता है, ये लोग प्रमोट होकर अलग-अलग तरह के सेक्रेटरी के रूप में अपॉइंट होते हैं। तो याद रखना, ये सचिवों की नियुक्ति ब्यूरोक्रेसी के तहत होती है, ठीक है, गवर्नमेंट के सेंट्रल के रूल्स के तहत होती है। ये कोई कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट नहीं है कि प्रेसिडेंट इनको अपॉइंट करेगा, प्रेसिडेंट अपॉइंट नहीं करता इन्हें, ठीक है, ब्यूरोक्रेसी के तहत प्रमोशन के जरिए इनके अपॉइंटमेंट्स होती हैं। तो फॉरेन सेक्रेटरी के रूप में ये विनय मोहन क्वात्रा, जो इनकी आप तस्वीर देख पा रहे हैं, वो नियुक्त हुए। इनके बारे में कुछ यहाँ पे बातें लिखी हुई है, करंट के लिए आप इन्हें नोट डाउन कर लीजिए। वर्तमान में मार्च 2020 से नेपाल में भारत के दूत के रूप में ये कार्यरत थे, ठीक है, एक एम्बेसडर के रूप में नेपाल में कार्यरत थे। वह वर्तमान विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला का स्थान लेंगे, यानी इनसे पहले जो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी फिलहाल थे वो थे Harshvardhan Shringla. So he will be replacing Harshvardhan Shringla, ठीक है। और क्योंकि वो 2022 में सेवानिवृत्त हो जाएंगे तो उनकी जगह पे ये आएंगे। क्वात्रा 1988 के बैच के आईएफएस अधिकारी हैं, जिन्हें विदेश सेवा में बत्तीस वर्षों, बत्तीस वर्षों का, बत्तीस वर्षों से अधिक का अनुभव है, ठीक है। तो ये लोग जो होते हैं ये सेंट्रल लेवल के अधिकारी होते हैं, चाहे आईएफएस हो या ऑल इंडिया सर्विस के रहते हैं आईएएस हो, जिन्हें इस पद पर लाया जाता है। उन्होंने 2015 से 2017 तक प्रधानमंत्री मोदी के कार्यालय के साथ साथ अगस्त 2017 से फरवरी 2020 तक फ्रांस में भारत के राजदूत के रूप में काम किया। मतलब इनके जितने पास्ट एक्सपीरियंस है एज एन आईएफएस ऑफिसर या एम्बेसडर के रूप में काम किए। अभी कुछ दिन पहले तक ये नेपाल के लिए काम किए थे, उसके पहले ये फ्रांस में हमारे एम्बेसडर बन के काम किए थे। तो इनका अनुभव पूरी तरह से as an ambassador of India to, to the different nations, ठीक है। इस तरह का इनका एक्सपीरियंस रहा इंडिया में और फिलहाल ये विदेश सचिव है, इतना ही आपको जानना है। फाइन, चलिए मूव ऑन करते हैं अगली न्यूज पर। वो भी एक अपॉइंटमेंट से रिलेटेड है और उसी देश से संबंधित है जिसके बारे में हमने कुछ दिन पहले आ, पढ़ा था कि उनके राष्ट्रपति नियुक्त हुए हैं। तो आपने पढ़ा था कुछ दिन पहले कि हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति नियुक्त हुई है कैटलिन नोवाक, याद है, पढ़ा था हमने। तो बस उसी हंगरी में वहां के नए प्रधानमंत्री भी नियुक्त हुए जिनका नाम है विक्टर ऑर्बन। विक्टर ऑर्बन, जिनकी तस्वीर आप यहाँ पर देख सकते हैं, हंगरी के न्यू प्राइम मिनिस्टर हैं। इनके बारे में कुछ चीजें पढ़ लेते हैं। विक्टर ऑर्बन चौथी बार फिर से हंगरी के प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए, इसलिए मैंने ये नहीं बताया कि इन्होंने किसे हराया, क्योंकि चौथी बार लगातार ये वहां के प्रधानमंत्री बनाए गए हैं, ठीक है। तो ये इनकम्बेंट प्राइम मिनिस्टर भी थे। वह यूरोपीय संघ में सरकार के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले प्रमुख हैं और इस साल हंगरी में जो चुनाव हुए जिसके जरिए प्रधानमंत्री चुने गए, 69% वोटिंग हुई थी। ठीक है, ये कुछ बातें। उसके अलावा जैसे कि मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि जिस भी देश के बारे में आप नई नियुक्तियां पढ़ते हैं तो करंट में आप तो नाम तो याद रखेंगे ही कि प्रेसिडेंट कौन, प्राइम मिनिस्टर कौन अपॉइंट हुआ, साथ ही उस देश के बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन भी आप ध्यान में रखें। जैसे कि हंगरी जो है आधिकारिक रूप पे एक रिपब्लिक है, रिपब्लिक है मतलब वहाँ पे राष्ट्रपति लोगों द्वारा चुना जाता है। ठीक, हंगरी की जो सरकार है एक संसदीय गणतंत्र है, मतलब ये कि वहां पर एक पार्लियामेंट्री रिपब्लिक गवर्नमेंट है, पार्लियामेंट्री रिपब्लिक गवर्नमेंट। इसका मतलब ये कि वहां पे जो देश का मुखिया है वो लोगों द्वारा चुना जाएगा और वहां पर एक संसद भी होगी जहां का जो मुखिया है वो भी लोगों द्वारा चुना जाएगा। ठीक है, अगर हम बाकी चीजों की बात करें तो इनका कैपिटल बुडापेस्ट है, इनकी मुद्रा है हंगेरियन फॉरेंट, और अभी क्योंकि ये एक यूरोप का देश है तो हंगरी यूरोपीय संघ यानी यूरोपियन यूनियन, नाटो और आईसीड का भी मेंबर है। ठीक है, तो यूरोप की कुछ इंपॉर्टेंट जियोपॉलिटिकल ग्रुप्स हैं जिनका ये मेंबर है, जो आपको ध्यान में रखना है। खासतौर पे याद रखना कि नाटो का ये मेंबर है। फाइन, तो ये कुछ static portion behind this news. वैसे आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि विक्टर ऑर्बन वहां के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं, और दूसरी चीजें हंगरी के बारे में कुछ बेसिक सी बातें। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे हम अगली न्यूज पर। नेक्स्ट न्यूज है भारत तुर्कमेनिस्तान द्विपक्षीय बैठक। तो भाई हमने कुछ दिन पहले पढ़ा था कि तुर्कमेनिस्तान में एक नए राष्ट्र प्रमुख की नियुक्ति हुई जिनका नाम है सरदार बोर्डी मुखामेदोव। ठीक, तो सरदार बोर्डी मुखामेदोव, ठीक है, ये इनसे मुलाकात की भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। दरअसल भारतीय राष्ट्रपति द्वारा पहली बार तुर्कमेनिस्तान की यात्रा की गई और वहां के इनके काउंटर पार्ट हैं सरदार बोर्डी मुखामेदोव। इन दोनों के बीच में वहां पर मीटिंग हुई और कुछ इंपॉर्टेंट समझौते हुए। ठीक है, तो इंटरनेशनल रिलेशंस में जो थोड़ी बहुत एमओयूज वगैरह के ऊपर क्वेश्चन बनते हैं उस पर ये चीज आ सकती है। हमें भारत तुर्कमेनिस्तान रिश्तों के इतिहास को पढ़ने की जरूरत नहीं, क्योंकि इंटरनेशनल रिलेशन में यूपीएससी के लिए मेंस के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, प्रीलिम्स में कभी नहीं आता। बाकी अगर आप पीएससी की बात करें तो पीएससी में मेंस में तो ऐसा कुछ इंटरनेशनल रिलेशन जैसा ज्यादा है ही नहीं। थोड़ा बहुत प्रीलिम्स में जो क्वेश्चन पूछता है उसमें बस इतना पूछ सकता है कि भारत तुर्कमेनिस्तान का जो समझौता हुआ उसकी प्रमुख बातें क्या हैं, जो स्टेटमेंट क्वेश्चंस वगैरह बनते हैं उससे रिलेटेड आपको ये कुछ पॉइंट्स बस ध्यान में रखने हैं, उससे ज्यादा नहीं। तो इंडिया के president Ramnath Kovind met his counterpart of Turkmenistan और इस मीटिंग के बाद कुछ इंपॉर्टेंट, अ, जो समझौते हैं वो इंडिया और तुर्कमेनिस्तान के बीच हुए, जिनको हम एक बार पढ़ लेते हैं। ये आपको यहाँ पर मिलेगा। वित्तीय खुफिया और आपदा प्रबंधन सहित चार समझौतों पर हस्ताक्षर किए, तो कुल मिलाकर के चार अग्रीमेंट साइन किए गए दोनों देशों द्वारा। द्विपक्षीय व्यापार एवं ऊर्जा सहयोग का विस्तार करने पर सहमति, तो एक बात यह थी कि बायलेटरल ट्रेड को और एनर्जी कोऑपरेशन को, यानी बायलेटरल ट्रेड को बढ़ावा देने और एनर्जी में दोनों कंट्री को कोऑपरेट करने से रिलेटेड एक समझौता साइन हुआ। क्या कहा मैंने? बायलेटरल ट्रेड बढ़ाना और ऊर्जा में कोऑपरेशन यानी सहयोग। द्विपक्षीय बैठक में अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारा यानी international north south transport corridor और अंतर्राष्ट्रीय परिवहन एवं पारगमन गलियारे को लेकर अशगाबत समझौते के महत्व पर प्रकाश डाला गया। तो भाई वहां पर एक और हमारा मिडिल एशिया से रिलेटेड एक समझौता समझौता है जिसको हम कहते हैं अशगाबत समझौता, ठीक है, जिसका नाम है international north south transport corridor, जो कि इंडिया और मिडिल एशिया यानी कि मध्य एशिया से रिलेटेड कुछ सड़क परिवहन योजना है, उससे भी रिलेटेड उसके इंपॉर्टेंस पर इन लोगों ने चर्चा की, जिसको हम अशगाबत अग्रीमेंट बोलते हैं। ठीक, साथ ही साथ ईरान में भारत द्वारा निर्मित चाबहार बंदरगाह का उपयोग भारत और मध्य एशिया के बीच व्यापार में सुधार के लिए किया जा सकता है, लिए किया जा सकता है, इस बात पर भी लोगों ने समझौता किया या कहीं हामी भरी गई। तो भाई चाबहार पोर्ट आप जानते हैं ईरान का काफी विवादित पोर्ट है, ठीक, लेकिन उस पोर्ट की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है क्योंकि उस चाबहार पोर्ट से उस तरफ अगर आप देखें तो अफ्रीका का जो हॉर्न वाला पोर्शन है वो कनेक्ट होता है, ठीक है, उसके अलावा इधर एशिया से भी कनेक्टिविटी होती है। तो ये चाबहार पोर्ट के जरिए ये बोला गया कि इंडिया और सेंट्रल एशिया, सेंट्रल एशिया का मतलब मैं बार बार सेंट्रल एशिया बोल रही हूँ, मतलब ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, ठीक, उसके बाद किर्गिस्तान और कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और कजाकिस्तान, ये पांच जो मेनली कंट्रीज हैं और साथ ही मंगोलिया, इनको मिलाकर के हम बोलते हैं क्या, मध्य एशिया। तो ये जितनी बातें हो रही है एक्चुअली मध्य एशिया और इंडिया के बीच में ट्रेड, मध्य एशिया और इंडिया के बीच में एनर्जी कोऑपरेशन, मध्य एशिया और इंडिया के बीच में रोड कनेक्टिविटी से रिलेटेड बातें हो रही हैं। तो हम इनको डिटेल में नहीं जाएंगे कि अग्रीमेंट्स की क्या हिस्ट्री रही, आप फिलहाल से इसके जरिए जो समझौते हैं उस पर ध्यान दें क्योंकि इसकी हिस्ट्री जो है वो डीप इंटरनेशनल रिलेशंस में आ जाती है, आपको जाने की जरूरत नहीं है। तो बात यही है कि सड़क परिवहन से रिलेटेड भी बातें हुई, चाबहार पोर्ट को इंडिया और मध्य एशिया के बीच में कनेक्टिविटी के रूप में डेवलप करने से रिलेटेड बात हुई, और एक बहुत ही फेमस जो महत्वाकांक्षी योजना है तापी जिसे कहा जाता है, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, इस पर भी चर्चा हुई। तो भाई पाइपलाइन कम्युनिकेशन के लिए एक पूरी पाइपलाइन नेटवर्किंग तैयार की जा रही है, आप जानते ही हैं तापी प्रोजेक्ट बोलते हैं, बहुत महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है जो तुर्कमेनिस्तान, फिर अफगानिस्तान, फिर पाकिस्तान, फिर इंडिया। अगर आप तुर्कमेनिस्तान से लेकर इंडिया तक का नक्शा देखेंगे तो एक पूरी तरह से एक लाइन में आते हैं, पहले तुर्कमेनिस्तान, फिर अफगानिस्तान है उसके नीचे, फिर पाकिस्तान है, फिर इंडिया है। तो यहाँ से यहाँ तक एक पूरे पाइपलाइन कम्युनिकेशन की कोशिश की जा रही है, पाइपलाइन नेटवर्किंग बिछाने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। तो इस ये भी एक बहुत महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है चारों कंट्रीज के लिए, इस पर भी इसमें चर्चा हुई।
ठीक, तो ये कुछ बातें आपको याद रखनी है। आपको जानने की जरूरत नहीं कि अशगाबाद जो समझौता था उसकी डिटेलिंग्स क्या थी, आपको ये भी जानने की जरूरत नहीं कि तापी प्रोजेक्ट का बैकग्राउंड क्या है, तापी प्रोजेक्ट के अंदर कौन-कौन से देश आते हैं, बस इतना जान लीजिए। और ये फिर हमेशा हाईलाइटेड रहता है, जब भी हमारी और अफगानिस्तान की द्विपक्षीय बातचीत होती है, हमारी पाकिस्तान की द्विपक्षीय बातचीत होती है, तो हमेशा तापी प्रोजेक्ट को कैसे डेवलप किया जाए इस पर हमेशा चर्चा चलती ही है। तो ये भी पूरी तरह से ये जो न्यूज़ है डायनेमिक है, पर डायनेमिक में थोड़ी सी डिटेलिंग है। आप सिर्फ इतना ना जाने, जैसे आप पहले पढ़ा करते थे करंट में कि भाई भारत और तुर्कमेनिस्तान के बीच में द्विपक्षीय बातचीत हुई, वार्तालाप हुआ, तो आप सिर्फ इतना पढ़ लेते थे कि भाई उस टाइम भारत से किसने पार्टिसिपेट किया तो हम पढ़ेंगे रामनाथ कोविंद, और तुर्कमेनिस्तान से किसने पार्टिसिपेट किया तो आप इनका नाम पढ़ते हैं। हमारे लिए करंट के लिए उतना ही काफी था, बट अब करंट का जैसे डायमेंशन बढ़ा रहा है तो आप इन दोनों के समझौतों में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट बातें सामने आई उन पर भी ध्यान देंगे, इनका एक नोट बना लेंगे, ठीक है। लेकिन अगेन इसके बीच में जितने भी पॉइंट्स हैं उनकी हिस्ट्री पर ना जाएं, क्योंकि ये इतना आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। यूपीएससी में अगर आप इंटरनेशनल रिलेशंस पढ़ते हैं तब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया भारत तुर्कमेनिस्तान द्विपक्षीय बैठक। भारत के जो राष्ट्रपति है उन्होंने तुर्कमेनिस्तान की यात्रा की और वहां दोनों के बीच मीटिंग के बाद ये समझौते हुए। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे हम अगली न्यूज पर। भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता, इंडो ऑस्ट्रेलियन एक्टा, ठीक, एक्टा जो है ये फाइनली संपन्न हुआ है, जिसकी कोशिश बहुत दिनों से चल रही थी। वैसे तो ये जो न्यूज़ है ये इकोनॉमी से भी रिलेटेड है और पॉलिटी से भी रिलेटेड है, मैंने यहाँ कवर कर लिया, हो सकता है इकोनॉमी में भी कवर हो, क्योंकि ये जो न्यूज़ है ये फ्री फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यानी कि एफटीए से संबंधित है, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में मुक्त व्यापार समझौते से रिलेटेड है। काफी वर्षों से आप कह सकते हैं कि भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच में ये एक्टा संपन्न कराने की कोशिश की जा रही थी, जो फाइनली अभी मार्च 2022 में संपन्न हुआ है, ठीक है। तो एक बार स्लाइड को पढ़ लेते हैं कि क्या लिखा है। भाई Bharat Australia ECTA, Indian Australia ACTA वार्ता औपचारिक रूप से सितंबर 2021 में फिर से शुरू की गई, जो मार्च 2022 के अंत तक फास्ट ट्रैक आधार पर संपन्न हुई। ये भारत का पहला यह पहला मुक्त व्यापार समझौता है जिस पर भारत ने एक दशक से अधिक समय के बाद किसी प्रमुख विकसित देश के साथ हस्ताक्षर किए। यानी एफटीए एग्रीमेंट हम पिछले एक दशक से किसी भी बड़े देश के साथ नहीं किए थे। ये 10 सालों के बाद एक बड़ा देश है जिसके साथ हमने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया है। फरवरी में भारत ने संयुक्त अरब अमीरात के साथ एक एफटीए पर हस्ताक्षर किए तथा वर्तमान में इसराइल, कनाडा, यूके और यूरोपीय संघ के साथ एफटीए पर कार्य कर रहा है। मतलब अभी हुआ नहीं है, इस पर कार्य चल रहा है। ईसीटीए दोनों देशों के बीच व्यापार को प्रोत्साहित करने तथा इसमें सुधार के लिए एक संस्थागत तंत्र प्रदान करता है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच ईसीटीए क्रमशः भारत ऑस्ट्रेलिया द्वारा निपटाए गए लगभग सभी टैरिफ लाइनों को कवर करता है। समझौते के तहत स्टेम मतलब कि science, technology, engineering and mathematics से संबंधित भारतीय स्नातकों को अध्ययन के बाद विस्तारित कर वीजा दिया जाएगा। तो ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के तहत क्या कुछ होगा इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच, ये बताया जा रहा है। पहले हम देखते हैं कि एक्टा का एक्चुअली में फुल फॉर्म क्या होता है। ठीक, तो जैसे कि आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा कि जो एक्टा होता है उसका फुल फॉर्म होता है economic cooperation and trade agreement. Trade agreement, economic cooperation and trade agreement मतलब कि ये दो देशों के बीच में इकोनॉमिक कोऑपरेशन को एनकरेज करने के लिए एक अग्रीमेंट साइन किया जाता है, जिसका सीधा सीधा लेना एफटीए से होता है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट से रिलेटेड होता है ये। तो ये जो economic cooperation and trade agreement होता है, दो देशों के बीच में व्यापारिक जो भी बाधाएं आती हैं उसको कम करता है। ठीक है, तो ये जो एक्टा साइन किया गया उसके तहत ऐसा होगा कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच में जितने आयात निर्यात चीज़ें होती हैं जो हमारी टैरिफ लाइन में, टैरिफ मतलब क्या होता है भाई, कोई भी चीज़ को जब आप इंपोर्ट करते हो इंडिया में तो इंडिया में कुछ उस पर इंपोर्ट ड्यूटी लगती है, उसी को हम टैरिफ कहते हैं। तो अगर हम नॉर्मली कोई दूसरे देश से इंपोर्ट कर रहे हैं तो हमारी इंपोर्ट ड्यूटी ज़्यादा होगी, लेकिन अगर हमने किसी के साथ एक्टी, एक्टा या एफटीए साइन किया है, इसका मतलब ये हो गया कि हम उस देश के साथ आयात निर्यात को प्रोत्साहित करना चाहते हैं, एनकरेज करना चाहते हैं, तो हम फिर उस देश की जब चीज़ें इंडिया में आएंगी तो उस पर हम इंपोर्ट ड्यूटी कम लगाएंगे और फिर वो देश भी हमारी द्वारा निर्यात की गई चीज़ों पर इंपोर्ट ड्यूटी कम लगाएगा। एक्चुअली में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता ही ये है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब ये कि दो देशों के बीच में जब बायलेटरल ट्रेड होता है, एक से दूसरे जगह पे चीज़ें जाती हैं, तो उनके आवागमन की वजह से जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी लगती है उसको कम कर दिया जाए, ताकि एक देश की चीज़ें दूसरे देश के मार्केट में आसानी से कम रेट में बिक सके। जाहिर सी बात है वहाँ पे इसका रेट बहुत ज़्यादा होगा तो इसके कंज्यूमर्स कम होंगे, लेकिन वो देश अगर दूसरे देश की इन चीज़ों पर इंपोर्ट ड्यूटी या टैरिफ कम कर देता है तो वहाँ के मार्केट में, डोमेस्टिक मार्केट में ये इंपोर्टेड चीज़ें ज़्यादा आसानी से बिकेंगी। वही चीज़ अगर बायलेटरली होती है कि हम भी उनके प्रोडक्ट्स पर टैरिफ कम कर देते हैं तो फिर उनकी भी चीज़ें इंडिया के मार्केट में ईजिली फैल जाएंगी। तो बस यही एक्चुअली में एफटीए और ईसीटीए का मेन उद्देश्य होता है कि दो देशों के बीच में बायलेटरल ट्रेड को इजी बनाना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट में जो भी बाधाएं आती हैं, चाहे वो गुड्स की बाधाएं हों चाहे सर्विसेज की, यानी दो देशों के बीच में इवन सर्विसेज का भी एक्सचेंज हो रहा है तो उसको भी इजी बनाना, ये मेनली एफटीए और ईसीटीए का पर्पस होता है और वही किया जा रहा है। जैसे कि मैंने बताया, कोई भी विकसित देशों के साथ अगर कोई ऐसा अग्रीमेंट साइन होता है तो देश को काफ़ी ज़्यादा फायदा होता है, क्योंकि उन्होंने भी हमको सेवेंटी परसेंट से ऊपर कहीं ना कहीं टैरिफ फ्री किया है और हमने भी उनके हंड्रेड परसेंट से ऊपर टैरिफ लाइनों को फ्री किया है। मतलब हमारे जो उत्पाद जैसे रत्न, आभूषण, कपड़ा, चमड़ा, जूता और फर्नीचर यहाँ से जब ऑस्ट्रेलिया जाएंगे तो उन पर हंड्रेड परसेंट टैरिफ।
मतलब हंड्रेड परसेंट जो है उसमें छूट है। और जब वहाँ की चीज़ें आएंगी जैसे कि कोयला है, मिनरल्स हैं, वाइन्स हैं, तो यहाँ के मार्केट में ऑस्ट्रेलिया से आई हुई इन कोयला, मिनरल या वाइन में भी काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट ड्यूटी में छूट दी जाएगी। तो इस तरह से दोनों के बीच में जो व्यापार है वो और ज़्यादा मजबूत होगा, क्योंकि इम्पोर्ट एक्सपोर्ट जो है वो बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। ठीक है, तो यही है ACTA, economic cooperation and trade agreement, जो कि सीधा सीधा आपका फ्री ट्रेड एग्रीमेंट से जुड़ा हुआ एक कॉन्सेप्ट है। मुक्त व्यापार, मुक्त व्यापार समझौते हमेशा उन देशों के साथ होते हैं जहाँ पे लोग व्यापार में आयात निर्यात को ईजी बनाना चाहते हैं। ठीक है, तो एक तो ये बात टैरिफ की हुई कि भाई वहाँ पे टैरिफ कम किया जाएगा हमारे प्रोडक्ट्स का और हमारे यहाँ उनके जो टैक्सेस उनके प्रोडक्ट्स पे लगते हैं वो कम किए जाएंगे। साथ ही साथ अगर आप सर्विसेज में देखें तो ऐसा है कि स्टेम, स्टेम में आ जाते हैं साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स के जो स्टूडेंट्स हमारे वहाँ पढ़ रहे हैं और वहाँ के जो स्टूडेंट्स यहाँ पढ़ रहे हैं उनको ना उनके पढ़ाई के बाद कुछ एक्सटेंडेड वीज़ा दिया जाएगा एक वर्क परमिट के तौर पर। मतलब अगर वो वहाँ पर पढ़ के, पढ़ने के बाद वहीं पे कार्य करना चाहते हैं तो उनके लिए जो वर्क परमिट होता है या वीज़ा में एक्सटेंशन होता है वो अब ईजी हो जाएगा क्योंकि हमने ये अग्रीमेंट साइन किया। सेम यही है कि वहाँ के लोग जब यहाँ पर पढ़ेंगे और इसके बाद काम करना इंडिया में चाहेंगे तो उनका भी जो वीज़ा है वो आसानी से विस्तारित कर दिया जाएगा, वर्क परमिट उनको ईजिली मिल जाएगा। ठीक है, तो कुल मिलाकर के दो देशों के बीच में एक तरह का लिबरलाइजेशन का आप, आप कह सकते हैं या ग्लोबलाइजेशन की तरफ एक ये बड़ा कदम था, ये जो मुफ्त व्यापार नीति आई थी, ठीक है, ईसीटी आया था, ये ग्लोबलाइजेशन की तरफ एक बड़ा कदम था। ये जो ग्लोबलाइजेशन की तरफ कदम है ये ना सिर्फ गुड्स पर लागू होता है बल्कि सर्विसेज पर भी लागू होता है, ताकि निर्बाध तरीके से दो देशों के बीच में वस्तु और सेवाओं का आदान प्रदान किया जा सके और ट्रेड को और जीडीपी को इससे बढ़ावा मिले। ठीक है, तो इस तरह की ये ट्रीटी साइन हुई है, ईसीटीए ट्रीटी साइन हुई है। हमारे लिए उल्लेखनीय ये है कि ये दस सालों के बाद, करीब करीब एक दशक के बाद एक इतने बड़ी कंट्री से हमने ये ट्रीटी साइन की जिससे हमको सीधा फायदा होगा। ठीक है, हमारे उत्पादों की भी बिक्री बढ़ेगी, ठीक, और हमारी सर्विसेज को भी फायदा मिलेगा। क्लियर? तो ये कुछ बातें हैं जो इकोनॉमी से भी रिलेटेड है, लेकिन क्योंकि एक समझौता साइन हुआ है, एफटीए का कॉन्सेप्ट है, इसलिए मैंने इसको इसमें भी कवर किया। फाइन, चलिए तो फिर मूव ऑन करते हैं हम अपनी लास्ट न्यूज़ पर। और अगेन ये एक मीटिंग से रिलेटेड है, इसमें हमारे यहाँ के कोई प्रमुख कहीं नहीं गए, एक्चुअली में नेपाल के जो प्रधानमंत्री हैं उनकी भारत यात्रा हुई और उसी के कुछ हाईलाइट्स मैंने यहाँ पर नोट डाउन किए हैं। ये आखिरी की तीनों न्यूज़ जो है वो बायलेटरल रिलेशंस के ऊपर है, जैसे पहले इंडिया और तुर्कमेनिस्तान, फिर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, और यहाँ पे इंडिया और नेपाल। यानी चाहे हमारे प्रमुख वहाँ गए हो, चाहे वहाँ के प्रमुख हमारे यहाँ आए हों, या फिर कोई अंतर्राष्ट्रीय समझौता हुआ हो दूसरे देश के साथ, तो उसकी क्या एमओयू साइन हुए, क्या अग्रीमेंट हुए, उस पर आपको नजर बनाए रखना है प्रीलिम्स के पर्पज से। तो भाई प्रधानमंत्री जिनका नाम है शेर बहादुर देउबा, नेपाल के प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा की भारत यात्रा हुई हाल फिलहाल में ही, और उनकी भारत यात्रा के बाद भारत नेपाल से से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट समझौतों पर हस्ताक्षर हुए, जिनकी बातें अब हम स्लाइड में देखते हैं। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इनकी यात्रा से पहले ही भारत और नेपाल के द्विपक्षीय संबंधों को मजबूती देने के लिए <coughs> सॉरी <coughs> महाकाली नदी पर भारत और नेपाल को जोड़ने वाले एक नए पुल का निर्माण तथा उत्तराखंड के धारचूला को नेपाल के धारचूला क्षेत्र से जोड़ने की योजना को मंजूरी प्रदान कर दी थी। यानी इनके विजिट को देखते हुए तो एक तो हमने एक पुल बनवाया जो कि महाकाली रिवर पे है, जो इंडिया और नेपाल को जोड़ता है, इंडिया और नेपाल की कनेक्टिविटी को बेहतर बनाता है, और साथ ही साथ हमने उत्तराखंड में धारचूला नाम की जो जगह है को नेपाल के धारचूला क्षेत्र से जोड़ने के लिए भी एक योजना को मंजूरी दी है। तो इंडिया और नेपाल के बीच में कनेक्टिविटी के लिए कुछ कदम पहले उठा लिए गए थे, उसके बाद इनकी भारत यात्रा हुई। इनकी भारत यात्रा के बाद ये कुछ चीज़ें हुई जो जिस पर समझौता हुआ। इंडिया ने काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली जेस्चर दिखाते हुए नेपाल को काफ़ी सारी मदद पहुंचाई। बिहार के जयनगर को नेपाल के कुर्था से जोड़ने वाली 35 किलोमीटर लंबी सीमा पर रेलवे लाइन का शुभारंभ किया गया। ठीक है, मतलब बिहार और नेपाल आप जानते हैं एडजेसेंट एरियाज हैं, बिहार से लगा हुआ है नेपाल। तो बिहार में एक जो क्षेत्र है जयनगर और नेपाल का जो क्षेत्र है कुर्था, इन दोनों को जोड़ने के लिए एक 35 किलोमीटर लंबी रेल लाइन बिछाई गई जिसको इनॉग्रेट किया गया इनके विजिट के बाद। ठीक, तो एक रेल कनेक्टिविटी, एक आपका ब्रिज कनेक्टिविटी की बात हो रही है, तीसरा इलेक्ट्रिसिटी कनेक्टिविटी। ठीक है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका प्रोजेक्ट है सोलू कॉरिडोर। ये सोलू कॉरिडोर जो है ये 132 किलो वाट का विद्युत पारेषण लाइन है जो भारत ने पूरी तरह से नेपाल को सौंप दिया। इससे क्या होगा, नेपाल के जितने दूर दराज के जिले हैं उनकी जो बिजली की पारेषण लाइनें हैं वो नेशनल ग्रिड से कनेक्ट हो जाएंगी। मतलब नेपाल की जो नेशनल ग्रिड है ना, उसकी पहुंच नेपाल के दूर दराज के इलाकों में भी हो जाएगी और इसकी ये फैसिलिटी सोलू कॉरिडोर के जरिए इंडिया ने नेपाल को प्रोवाइड की। हमारा प्रोजेक्ट है जिसको हमने उनको दे दिया। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज आई, पुल, रेल कॉरिडोर, सोलू कॉरिडोर। उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट जो इसमें ब्रेक थ्रू है वो ये कि नेपाल में भारत का रुपे कार्ड लॉन्च हुआ। तो आप जानते हैं ये इंडिया का अपना खुद का एक डेबिट कार्ड है रुपे कार्ड, उसको हमने नेपाल में भी लॉन्च कर दिया है। ज्ञात रहे कि इससे पहले भूटान, सिंगापुर, यूएई और ये चौथा है नेपाल, जहां पे रुपए कार्ड मौजूद है। तो नेपाल से पहले भूटान में हमने लॉन्च किया था, सिंगापुर में लॉन्च किया और यूएई में लॉन्च किया। इस पॉइंट को खास तौर पे नोट करेंगे कि इंडिया का ये इंपॉर्टेंट डेबिट कार्ड रुपए कार्ड कहाँ कहाँ पर है, क्योंकि नेपाल में हाल ही में लॉन्च हुआ है, तो इसके पहले याद रखना भूटान, सिंगापुर और यूएई में भी है।
ठीक है। तो एक पुल की कनेक्टिविटी, ब्रिज की कनेक्टिविटी, एक रेलवे की कनेक्टिविटी, तीसरा ये सोलू कॉरिडोर जिससे इलेक्ट्रिकल कनेक्टिविटी मिली है, ठीक है। उसके अलावा रुपे कार्ड को हमने लॉन्च किया, बहुत सारे और हमने वार्तालाप की, बहुत सारे ऐसे ऐसे समझौते साइन किए जिससे कि विद्युत यानी इलेक्ट्रिसिटी के क्षेत्र में नेपाल को इंडिया से हेल्प मिल सके। और साथ ही नेपाल के प्रधानमंत्री द्वारा भारत के प्रधानमंत्री मोदी से दोनों देशों के मध्य सीमा विवाद को सुलझाने हेतु कदम उठाने का आग्रह भी किया गया। तो भाई कुछ कुछ ऐसे बॉर्डर एरियाज हैं बिहार के जो नेपाल से कनेक्टेड हैं, उससे रिलेटेड थोड़े बहुत हमारे इश्यूज नेपाल के साथ भी हैं बॉर्डर को लेकर के, तो उस पर कोई ऐसा अंतिम समझौता तो नहीं हुआ, लेकिन वहाँ के जो प्रधानमंत्री उन्होंने पीएम मोदी से आग्रह किया है कि इस पर हम बातचीत करते हैं और इसे पीसफुली सुलझाते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ पर भी चर्चा हुई। फिलहाल आपको जो चीज़ें आई जिसमें खा-, खासतौर पे सोलू कॉरिडोर, ये रेलवे ब्रिज ध्यान रखना है, और सबसे इम्पोर्टेंट रुपे कार्ड वहाँ पे लॉन्च हुआ, ये याद रखना है। तो उनके आगमन से पहले ये वाला पॉइंट और उनके आगमन के बाद के सारे समझौते ये हैं जो आपको नोट डाउन करके रखना है। ये भी पूरा तरह, पूरी तरह से डायनेमिक पार्ट है जिसको आपको डील करना है। इसकी इंडिया, इंडिया और नेपाल के बीच की जो इंटरनेशनल रिलेशंस हैं उसकी हिस्ट्री अभी ट्रेस करने की आपको ज़रूरत नहीं। आपके लिए फिलहाल के, अ, जो सब्जेक्ट का सिलेबस है आपका प्रीलिम्स का, जिस तरह से भी पैटर्न बदला, उसमें थोड़ी सी बस डिटेलिंग करनी होती है current affairs की कुछ मामलों में, और उसमें आपको इंटरनेशनल रिलेशन की बहुत हिस्ट्री ट्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती फिलहाल तक, तो ऐसा ही है, ठीक है। आगे अगर वो कल को कुछ और पूछने लगता है कि कुछ चीज़ हाईलाइटेड है current affairs में, उसका पुराने अंतर्राष्ट्रीय संबंध पूछता है, तो फिर हम देखेंगे, लेकिन ये सिलेबस से थोड़ा बाहर ही हो जाएगा। तो ये करंट की थोड़ी सी डिटेल, आखिरी की तीनों न्यूज़ इंडिया और दूसरे देशों के बीच में डायनेमिक जो रिलेशंस हैं, जो बायलैटरल रिलेशंस हैं, द्विपक्षीय समझौते हुए, उनके ऊपर है। आप सारे पॉइंट्स नोट डाउन करें, क्लियर है? सो दैट इज इट. आपको नाम याद रखना है तीनों ही देश के, तीनों ही देश के प्रमुखों के जिनके साथ ये समझौते हुए, ठीक। तो आज के current affairs की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको समझ में आया हो। नजर बनाए रखें अपने आसपास घटती हुई महत्वपूर्ण घटनाओं को, हर पहलू से आप खुद पढ़ने की कोशिश करिए, क्योंकि पीएससी का अब जो पैटर्न बदला है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा अनप्रेडिक्टेबल हो गया था, इसलिए हमने सोचा कि आपको हर पहलू को हर तरीके से सामने लाया जा सके ताकि आपकी स्टडी एक होलिस्टिक तरीके से हो, और आप भी अपनी तरफ से ये पूरी कोशिश करते रहें कि जो कुछ भी आप पढ़ें उसके हर एस्पेक्ट को ध्यान से स्टैटिक तरीके से भी डील करें। तो current with static is the key to success. आज के लेक्चर में इतना ही। Thank you so much.